नमस्कार, YouTube channel ANUNIVERSE 22 में आपका स्वागत है। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है आप इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आपको हमारी जब भी हम नए टॉपिक्स पे वीडियो अपलोड करें उसका जो नोटिफिकेशन है और उसकी जो जानकारी है वो समय-समय पर आपको मिलती रहे। आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे EVAPORATIVE CONDENSER कि EVAPORATIVE CONDENSER क्या है और ये कैसे काम करता है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं EVAPORATIVE CONDENSER में क्या होता है कि जो वाटर और एयर दोनों को कंडेंसिंग मीडियम की फॉर्म में यूज़ करते हैं। इसमें वाटर और एयर दोनों ही कंडेंसिंग मीडियम का काम करते हैं, ताकि जो वेपर रेफ्रिजरेंट है जो कंप्रेसर से आएगा उसको लिक्विड रेफ्रिजरेंट में कन्वर्ट किया जा सके। और दूसरी बात कि ये जो कंडेंसर है EVAPORATIVE CONDENSER, ये WATER COOLED CONDENSER और COOLING TOWER का कम्बिनेशन है। और कह सकते हैं कि दोनों का कंबाइंड जो फंक्शन होगा वो इवेपोरेटिव जो कंडेंसर है वो परफॉर्म करेगा। तो सबसे पहले मैं इसके कंपोनेंट्स की बात करता हूँ। ये सम्प है जिसके अंदर वाटर स्टोर होता है, ये मेकअप वाटर की अरेंजमेंट है, यहाँ पे पंप लगा हुआ है और इसकी हेल्प से यहाँ स्प्रे हेडर है जहाँ पानी जाएगा, और ये स्प्रे नोजल लगे हुए हैं स्प्रे हेडर के साथ, और ये कंडेंसर की कोयल है, और यहाँ ये एलिमिनेटर है, और ये एयर एक्सट्रैक्शन पंप है। तो मैं इसकी वर्किंग की बात करता हूँ। इसमें क्या है कि सबसे पहले कि सम्प में जो वाटर स्टोर है तो और यहाँ पे जो कंडेंसर कोयल यहाँ पे ये लगी हुई है, इसमें क्या है कि जो कंप्रेसर से हॉट वेपर रेफ्रिजरेंट यहाँ एंटर करेगा और इस कंडेंसर कोयल के अंदर मूव करेगा और यहाँ से बाहर चला जाएगा। तो इस हॉट वेपर रेफ्रिजरेंट को ठंडा करने के लिए क्या करते हैं, सम्प से वाटर की सप्लाई लेते हैं पंप की मदद से। जो पंप है वो सम्प से वाटर को लेके उसको इस पाइप के थ्रू स्प्रे हेडर में भेज देगा, और स्प्रे हेडर में स्प्रे नोजल लगे हुए हैं, और स्प्रे नोजल से क्या होगा कि वाटर को कंडेंसर ट्यूब्स के ऊपर स्प्रे किया जाएगा। तो उसके बाद क्या होगा कि जो वाटर जो स्प्रे होगा वो कंडेंसर कोयल की जो वाल्स हैं उनको गीला कर देगा, और जो हॉट वेपर रेफ्रिजरेंट की जो हीट है उसको एब्जॉर्ब कर लेगा, जिससे क्या होगा कि जो वाटर है वो इवेपोरेट हो जाएगा और अंदर का जो रेफ्रिजरेंट है वो ठंडा हो जाएगा। और दूसरी बात कि यहाँ से एयर की अरेंजमेंट है कि यहाँ से एयर एंटर करेगी, और जो एयर एंटर करेगी वो ऊपर की तरफ मूव करेगी, क्योंकि एयर है वो हल्की होती है और जिसकी वजह से ऊपर की तरफ मूव करेगी। तो जब एयर मूव करेगी उसके साथ जो वाटर इवेपोरेट हुआ है वो, वो इवेपो जो वाटर इवेपोरेट हुआ है वो वेपर्स भी वो साथ के साथ हवा के साथ ऊपर चले जाएँगे। लेकिन यहाँ पे एक एलिमिनेटर लगा हुआ है। एलिमिनेटर का काम क्या है कि एयर को परमिट करना कि वो ऊपर चले जाए, लेकिन कोई भी वाटर पार्टिकल्स हवा के साथ ऊपर ना जाए। तो ये वाटर पार्टिकल्स को एयर से अलग करने का काम करता है। उसके बाद यहाँ पे एयर एक्सट्रैक्शन पंप लगा है। जो एयर एक्सट्रैक्शन पंप है इसका काम है कि जो एयर पूरे सिस्टम के अंदर है उसको एटमॉस्फेयर में डिस्चार्ज करना और यहाँ से एयर है वो बाहर चली जाएगी। अब इसमें क्या है कि जब हम वाटर को यूज़ करते हैं, वाटर का एक लेवल है और उसका कुछ जो वाटर है वो इवेपोरेट हो जाता है, लेकिन जो वाटर इवेपोरेट नहीं होता वो वापस सम्प के अंदर चला जाता है, उसको फिर से रिसर्कुलेट किया जाता है। लेकिन वाटर के इवेपोरेट होने की वजह से क्या होगा कि सम्प का जो लेवल है वो कई बार कम हो जाता है और उसका पता हमें फ्लोट वाल्व से लगेगा। जो फ्लोट वाल्व यहाँ लगी है ये हमें इंडिकेट कर दी कि जो लेवल हमने डिज़ायर्ड लेवल था, जो रिक्वायर्ड लेवल मेंटेन किया था कि उस लेवल से नीचे चला गया है। तो उस लेवल को मेंटेन करने के लिए यहाँ पे अलग से मेकअप वाटर की अरेंजमेंट है और यहाँ से वाटर को सप्लाई किया जाएगा ताकि जो रिक्वायर्ड लेवल है सम्प के अंदर उसको मेंटेन किया जा सके। और इसके बाद इस तरह की जो कंडेंसर होती है इनकी खास बात ये है कि इस कंडेंसर का जो स्पेस है इसको कम स्पेस चाहिए और कम पावर की इसमें ज़रूरत होती है दूसरे WATER COOLED CONDENSER के कंपैरिजन में। लेकिन इस कंडेंसर की जो मेन प्रॉब्लम यह है कि इस, इसमें जो कंडेंसर ट्यूब का जो सरफेस है उसको साफ़ करने में प्रॉब्लम आती है और मैं कह सकता हूँ कि जो मेंटेनेंस प्रॉब्लम है ये, और इस मेंटेनेंस प्रॉब्लम की वजह से ही इवेपोरेटिव जो कंडेंसर होते हैं उनका ज़्यादा यूज़ नहीं करते हैं। सो, आज हम फ्रेंड्स हमने इस वीडियो में डिस्कस किया EVAPORATIVE CONDENSER में क्या-क्या कंपोनेंट्स हैं और ये कैसे काम करता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है आप इसको लाइक कर सकते हैं, इसको शेयर कर सकते हैं फेसबुक पे, ट्विटर पे, व्हाट्सएप पे अपने फ्रेंड्स के साथ, स्टूडेंट्स के साथ, और ANUNIVERSE22 को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching, have a nice day.